हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN में बात करने वाले हैं अपना भाई आज का जो मैच रहने वाला है pkl में, pro Kabaddi लीग में किस किस के बीच में। एक तरफ है माइटी मनिंदर बंगाल वॉरियर्स से, दूसरी तरफ है यहाँ से अर्जुन देशवाल जयपुर पिंक पैंथर्स से। अब जयपुर की टीम चाहेगी कि भाई अपना पहला मैच एटलीस्ट जीत जाए अभी इस सीज़न में, क्योंकि पिछला वो हार गए पुनेरी पलटन से। एंड वहीं बंगाल वॉरियर्स एटलीस्ट अपना जो अभी विनिंग से उन्होंने शुरुआत किया वो कंटिन्यू करना चाहेगी। बाकी आज के लिए कौन से प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा बेहतर बनेंगे कौन से नहीं, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखना एंड साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं किया हो तो भी फटाफट से कर लो। एंड बाकी चलते हैं अपने मैच के ऊपर, बट उससे पहले एक और चीज़ की Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आ, जो बाकी मैचेस की टीम्स है या फिर और अपडेट्स वगैरह या आपके लिए गिव अवेज है वो सब कुछ आपको Telegram Channel पर ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से जाके आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। बाकी देखो अभी चलते हैं अपने ज़रा मैच के ऊपर कि भाई क्या कहानी रहती है। तो Bengal Warriors versus Jaipur Pink Panthers वही आठ बजे रहेगी इस मैच के लिए, ठीक है। नॉर्मल जो अपना रहता है, अहमदाबाद में ही अभी के लिए मैच खेला जाएगा, किसी भी टीम का होम ग्राउंड तो है नहीं ये। देखो बात करते हैं सबसे पहले बंगाल वॉरियर्स की जो प्लेइंग सेवन है। पिछला मैच बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हुआ यहाँ से जो बंगाल वॉरियर्स की तरफ से था। अगर रिसेंट फॉर्म की मैं बात करूँ तो भाई यहाँ से आपको सेंटर में देखने को मिल जाएंगे मनिंदर सिंह, ठीक है, माइटी मनिंदर बोलना चाहिए ना। बाकी पिछले सीजन तो 21 मैच में 238 रेड पॉइंट थे, दो टैकल पॉइंट थे। इस सीजन की शुरुआत भी उन्होंने सुपर टेन से ही की है, ठीक है। जो इनका पिछला मैच था उसमें सुपर टेन लगाया, साथ साथ इन्होंने एक टैकल भी किया था। बाकी ऐसा मोस्ट ऑफ रेडर ही मान के चलना। उसके बाद में आपको राइट कवर पर वैभव गर्जे देखने को मिल जाएंगे। 18 मैच में एक रेड पॉइंट और 30 टैकल पॉइंट थे इनके पिछले सीजन में। और अगर रिसेंट फॉर्म की मैं बात करूँ तो इन्होंने पिछले मैच में दो टैकल किए थे और दो टैकल इनके जो थे अनसक्सेसफुल रहे थे, मतलब कि अच्छा ही रहा था ऑलमोस्ट, ठीक है। उसके बाद में ऐसे श्रेयस उम्बाडंड आपको लेफ्ट को लेफ्ट कवर पर देखने को मिलते हैं। पिछला मैच में तो इन्होंने कुछ किया नहीं, एक भी टैकल पॉइंट लिया नहीं था, एक अनसक्सेसफुल ही रहा था उल्टा, पिछले सीजन में खेले नहीं थे। उसके बाद में आपको राइट इन पर श्रीकांत जाधव देखने को मिलते हैं। आ, पिछला जो मैच था उसमें कुछ ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पाए, बहुत बार ऐसा था कि टैकल हो गए थे ये। ओवरऑल तो पिछले सीजन तो 21 मैच में 123 रेड पॉइंट और 6 टैकल पॉइंट्स थे। और अगर मैं पिछले मैच की बात करूं तो भाई इन्होंने तीन तो रेड पॉइंट्स निकाले थे, बट पांच बार ये अनसक्सेसफुल रेड भी जो है वो करके आए थे, जिसमें कि एक भी टैकल इन्होंने किया भी नहीं था, ठीक है, उल्टा टैकल होके आए हर बार। आ, तो प्लेयर तो ठीक है बट ज़्यादा कुछ पिछले मैच में नहीं कर पाए। उसके बाद में यहाँ से आपको आ, विश्वास एस देखने को मिल जाते हैं, चार रेड पॉइंट्स थे इनके पिछले मैच में और दो बार अनसक्सेसफुल अनसक्सेसफुल रेड। और पिछले सीजन में चार मैच में सात रेड पॉइंट्स था, लेफ्ट इन पर खेलते हुए दिखेंगे।
कॉर्नर्स की बात करें, कॉर्नर भाई बहुत बढ़िया थे यहाँ से, ठीक है। पिछले मैच में बीस मैच में तैंतालीस टैकल पॉइंट तो उनके पिछले सीजन में थे, शुभम शिंदे राइट कॉर्नर पर, एंड चार टैकल पॉइंट्स इन्होंने यहाँ निकाले हुए थे, ठीक है। पिछला मैच में चार टैकल पॉइंट थे इनके नाम, और वहीं पर जो आदित्य एस शिंदे थे उनके नाम आपको तीन टैकल पॉइंट। तो दोनों कॉर्नर ने पिछले मैच में बहुत बढ़िया काम किया था, मतलब ऐसा था कि एकदम बढ़िया से टीम ने ओवरऑल बहुत बढ़िया किया, दोनों कॉर्नर्स चले, साथ साथ इनके जो मेन रेडर थे उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया, तो भाई टीम यहाँ से जीत गई थी बत्तीस तीस के साथ में बेंगलुरु के अगेंस्ट में। बाकी आज के लिए देखो इंपॉर्टेंट ऑब्वियसली मनिंदर सिंह यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेंगे, शुभम शिंदे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। उसके साथ साथ यहाँ से श्रेयस उम्बाडंड मैं बोलूँगा कि बनते हैं इंपॉर्टेंट, जेल वगैरह में ट्राई कर सकते हो, असल के लिए तो उतनी अच्छी चॉइसें नहीं रहेंगे। वैभव गर्जे यहाँ से कुछ आपको इंपैक्ट डालते हुए जरूर दिख सकते हैं। वहीं बात करते हैं सब्स्टिट्यूट्स की, जो कि बंगाल वॉरियर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे, उसमें आपको नितिन कुमार राइट रेडर, युवा Kabaddi में थर्टी सेवन मैच में फोर फोर्टी टू रेड पॉइंट्स थे इनके अगर आते हैं तो भाई ध्यान रखना, काफ़ी अच्छा रेडर है यहाँ से। उसके बाद में आपको असलम थाम्बी श्रीलंका की तरफ से आई रेडिंग डिपार्टमेंट, पांच मैच में नौ रेड पॉइंट्स इनके पिछले सीजन। उसके बाद में यहाँ से आपको अक्षय कुमार लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हुए दिख सकते हैं, हालांकि क्या बोलते हैं left left corner right corner अभी के लिए तो दोनों पे भाई शिंदे साहब बैठे हैं, बट उसके अलावा अगर सब्स्टिट्यूट में आते तो ये हो सकते हैं। सीजन आठ में खेले थे, सात मैच में छः टैकल पॉइंट्स थे इनके नाम। उसके बाद में दर्पण है जो कि डिफेंडर है, पिछला सीजन खेले नहीं थे, पिछले मैच में एज अ सब्स्टिट्यूट आए थे जिसमें इन्होंने एक टैकल किया था और एक टैकल इनका अनसक्सेसफुल रहा था। उसके बाद में अक्षय भरत है ऑलराउंडर, पिछला मैच ये नहीं खेले। दीपक अर्जुन शिंदे है यहाँ से राइट कॉर्नर पर खेलते हैं, ये भी पिछला सीजन नहीं खेले थे। उसके अलावा सुयोग गायकर है जो कि राइट रेडर है, पिछले मैच में सब्स्टिट्यूट आकर इन्होंने एक रेड पॉइंट निकाला था और एक रेड में अनसक्सेसफुल रहे थे। दो मैच में तीन रेड पॉइंट्स इनके ओवरऑल है। उसके अलावा अगर हम बात करें बाकी भाई अपने स्कोर की, तो उस स्कोर में आपको आ, महारुद्रा गर्जे देखने को मिलते हैं जो कि राइट रेडर है, आर गुहान है जो कि राइट रेडर है, पिछले सीजन में तीन मैच में छह रेड पॉइंट्स थे। उसके बाद में प्रशांत कुमार ऑलराउंडर, पिछले सीजन एक मैच में दो रेड पॉइंट इनके नाम थे। चाई मिंग चांग है जो कि रेडर है, और उसके बाद में नितिन रावल लेफ्ट कॉर्नर पर ये खेलते, काफ़ी अच्छा प्लेयर है, बाईस मैच में थर्टी फाइव यहाँ से टैकल पॉइंट है। नितिन रावल हो सकता है आपको सब्स्टिट्यूट में देखने को मिल जाए आज के लिए, या भाई आपको आगे के मैचेस में शायद सीधे प्लेइंग इलेवन में मिल जाए, ठीक है। तो ये है अभी के लिए रेस्ट ऑफ द जो हमारा स्कोर रहता है पूरा का पूरा। बाकी बात करते हैं जो दूसरी टीम है यहाँ से प्रोबल सेवन पिछले मैच की जो थी, इधर से अर्जुन देशवाल जो पिछला मैच बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त खेले थे, सेंटर में रहेंगे। चौबीस मैच में दो सौ छियानवे रेड पॉइंट तो उनके पिछले सीजन में थे, और अपना जो लास्ट मैच खेल कर आए हैं मैं बोलूँगा अकेले ही टीम को कहीं ना कहीं ये ले गए थे। सत्रह मैच में सॉरी सत्रह रेड पॉइंट्स उन्होंने निकाले थे और सिर्फ पांच अनसक्सेसफुल अनसक्सेसफुल रेड इनकी रही थी। तो भाई परफॉर्मेंस बहुत ज़ोरदार था, बट पूरी टीम कंट्रीब्यूट नहीं कर पाई क्योंकि इनके कॉर्नर्स नहीं चले। जैसे शाहुल कुमार सात अनसक्सेसफुल टैकल थे इनके नाम, इन्होंने तो भाई इनिशिएट ही नहीं किए। अंकुश एक बार अनसक्सेसफुल था और बाकी एक भी टैकल पॉइंट्स इनकी तरफ से नहीं थे। जो दो इनके मेन प्लेयर थे कॉर्नर्स में वो नहीं चल पाए थे, डिफेंस बिल्कुल बेकार रहा था, जिस वजह से जयपुर पिंक पैंथर पिछला मैच हारी। तो इस बार वो गलती नहीं करना चाहेंगे क्योंकि खिलाड़ी ये बहुत बढ़िया है। तो अगर आप अंडर एस्टिमेट कर रहे हो कि भाई साहुल कुमार पिछला मैच नहीं चला, बड़ा बेकार है, तो नहीं, खिलाड़ी बहुत बढ़िया है, अंकुश भी और यहाँ से साहुल कुमार दोनों ही। आ, बाकी आपको राइट कवर पर यहाँ से सुनील कुमार देखने को मिलेंगे। तेईस मैच में यहाँ से 64 टैकल पॉइंट्स थे इनके पिछले सीजन में। आ, तीन तो थे इनके टैकल पॉइंट पिछले मैच में, पिछले मैच की बात कर रहा हूँ, जिसमें इन्होंने एक क्या था, आ, दो अनसक्सेसफुल टैकल थे, इनका एक सुपर टैकल भी रहा था सुनील कुमार की तरफ से पिछले मैच में। बाकी रेजा मीर बागेरी बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप हुए। ओवरऑल तो इनके 16 मैच में 36 टैकल पॉइंट है पिछले सीजन में, बट इस बार जो रिसेंट फॉर्म इनका रहा पिछले मैच में तो तीन अनसक्सेसफुल टैकल थे, तीन बार आउट होकर गए और एक भी टैकल नहीं कर पाए थे रेजा मीर बागेरी यहाँ से। बाकी जीएल वगैरह में मैं बोलूँगा ट्राई अप करके चल सकते हो। उसके बाद में अजीत कुमार है जो कि राइट इन पर है इक्कीस मैच में। उसके बाद में देखो यहाँ से वी अजीत कुमार है, ये भी कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाए पिछले मैच में। पांच इनके नाम रेड पॉइंट्स थे, टैकल ये एक भी नहीं किए, अनसक्सेसफुल टैकल इनका एक रहा था। उसके अलावा ओवरऑल अगर मैं पिछले सीजन की बात करूँ तो इक्कीस मैच में सौ रेड पॉइंट्स थे इनके नाम और तीन टैकल पॉइंट थे। वी अजीत कुमार एक सेकंड रेडर रहेंगे ये, उसके अलावा सॉरी थर्ड रेडर रहेंगे यहाँ से वी अजीत कुमार। राहुल चौधरी यहाँ सेकंड रेडर लेफ्ट इन, दो ही रेड पॉइंट निकाल पाए थे। वो जादू जो है जो पहले के सीजन्स में चलता था वो नहीं चल पा रहा है राहुल चौधरी का। 21 मैच में वैसे तो पिछले सीजन में कुछ ज़्यादा खास नहीं किए थे, 21 मैच में मात्र 71 रेड पॉइंट्स ही थे। बट हाँ, इस प्लेयर ये प्लेयर ऐसा है जिसको आप जीएल में ज़रूर ट्राई कर सकते हो, राहुल चौधरी को ऐसा सीवीसी करके, क्योंकि भाई अभी स्मॉल लीग के लिए तो कहीं ना कहीं थोड़े से रिस्की बनते हैं। बाकी दोनों कॉर्नर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आज आपको कुछ ना कुछ अच्छा करता हुआ दिख सकता है। आ, अंकुश यहाँ से लेफ्ट कॉर्नर पर 24 मैच में 89 टैकल पॉइंट्स इनके देखो पिछले सीजन थे, हाईएस्ट टैकल पॉइंट्स थे इनके और बाकी यहाँ से पिछले मैच में तो नहीं चल पाए ना साहुल कुमार और ना यहाँ से अंकुश। बाकी अंकुश आज के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं और साथ में इनके इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ से सुनील कुमार, ठीक है। ये दोनों ही left corner right cover important बनेंगे। बाकी सेंटर से अपने मेन रेडर जो है अर्जुन देशवाल यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। उसके अलावा वे अजीत कुमार, राहुल चौधरी हुए, उनको जीएल में आप ट्राई देकर चल सकते हो। बाकी बात करते हैं इनके सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स की, तो भवानी राजपूत जो कि राइट रेडर है यहाँ से, तो 14 मैच में 36 रेड पॉइंट है इनके नाम। पिछला मैच में रेड करने आए थे, दो बार आउट होकर गए, कोई भी पॉइंट ये नहीं ले पाए। उसके बाद में आशीष है, इनसे भी भाई कुछ ज़्यादा हुआ नहीं पिछले मैच में। टैकल में ये फ्लॉप रहे थे, एक मैच एक अनसक्सेसफुल टैकल किया था, ओवरऑल पॉइंट्स इन्होंने नहीं निकाले। पिछले सीजन में चार मैच में एक टैकल था। उसके बाद में अभिषेक केएस जो कि लेफ्ट कवर पर खेलते हैं, अठारह मैच में पच्चीस टैकल थे इनके पिछले सीजन। उसके अलावा यहाँ से लविश है जो राइट कवर खेलते हैं, देवांक है जो कि राइट रेडर है, लक्की शर्मा है जो कि राइट कॉर्नर है, पंद्रह मैच में ग्यारह टैकल पॉइंट्स थे पिछले सीजन में। हो सकता है आपको सब्स्टिट्यूट में आते हुए दिख जाए लकी शर्मा, चांस थोड़े कम ही रहेंगे। बाकी यहाँ से नवनीत है जो कि रेडर है, तीन मैच में छः रेड पॉइंट्स इनके थे भाई पिछले सीजन में जब ये खेले थे तो। तो ये हमारे जो सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स है। उसके अलावा यहाँ से पिछले मैच में जो आए थे सब्स्टिट्यूट ये दोनों रहे थे, भवानी राजपूत और यहाँ से आशीष। उसके बाद में अगर हम बात करें रेस्ट ऑफ the squad की तो सुमित है जो लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हैं, सीजन आठ में खेले थे लास्ट, और उस मैच में सॉरी उस सीजन में इन्होंने चार टैकल पॉइंट्स निकाले थे पांच मैच में। आमिर हुसैनी मलेकी रहेंगे ऑलराउंडर, सीजन आठ में ही खेले थे ये भी, दो मैच में पांच रेड पॉइंट्स उन्होंने तब निकाले थे। उसके बाद में अभिजीत मलिक है, रेडर है, कोई रिकॉर्ड है नहीं। उसके बाद में शशांक है लेफ्ट रेडर के तौर पर, युवा Kabaddi में आठ मैच में फिफ्टी टू रेड पॉइंट्स है और एक टैकल पॉइंट इन्होंने निकाला हुआ था। तो ये भाई हमारा जो रेस्ट ऑफ the squad रहता है। बाकी अगर बात करते हैं ज़रा आगे निकलकर हेड टू हेड मैचेस, तो हेड टू हेड में यहाँ से बंगाल वॉरियर्स थोड़ी सी आगे निकल कर आ जाती है। सोलह मैच में यहाँ से बंगाल वॉरियर्स के साथ में दस पॉइंट और Jaipur pink panthers sorry दस मैचेस जीते और जयपुर पिंक पैंथर्स ने यहाँ से जीते छः मैचेस। हेड टू हेड की देखो अगर बात करते हैं, थर्ड ऑफ दिसंबर को यहाँ से जो मैच हुआ था इनका पिछले सीजन के मैचेस है, जिसमें जयपुर जो है फिफ्टी सेवन थर्टी वन से जीती थी, एक बहुत बड़े गैप से जीती, बहुत बड़े अंतर से जीती थी। और जयपुर की तरफ से परफॉर्मेंस करने वाले में कौन थे, यहाँ से अजीत कुमार थे बारह रेड पॉइंट्स निकालकर, अर्जुन तेशवाल थे जिन्होंने दो सुपर टेन मान लो, ठीक है, बाईस पॉइंट निकाले थे क्योंकि बाईस रेड पॉइंट्स। और उसके बाद में सुनील कुमार यहाँ से काफ़ी अच्छा करके गए थे, अंकुश काफ़ी अच्छा करके गए थे। तो अब ये देखो यहाँ से जब सामने वाली टीम का raider right raider flop flop रहा तो सुनील कुमार अंकुश दोनों की तरफ से अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया था, इसीलिए आज भी दोनों ही इंपॉर्टेंट है। बाकी रेजा मीर बागिरी थे तीन टैकल और साहुल कुमार उस मैच में फ्लॉप रहे थे, छः टैकल फेल रहे थे इनके, सिर्फ एक ही पॉइंट ले पाए थे। वॉरियर्स की तरफ से श्रीकांत जाधव सोलह रेड पॉइंट, मनिंदर सिंह उस मैच में फ्लॉप गए थे सात रेड पॉइंट्स के साथ में ही, असलम थाम्बी के दो थे और शुभम शिंदे ने दो टैकल किए थे उस मैच में। एंड वहीं पर बेंगलुरु सॉरी बेंगलुरु में ही मैच हुआ था जिसमें जयपुर वापस जीत गया था थर्टी नाइन ट्वेंटी फोर के साथ में। मतलब ऐसा है कि पिछले दो मैचेस जयपुर ने जीते हैं यहाँ से, चाहे बंगाल आगे है बट जयपुर पिछले दो मैचेस में आगे रही है, जिसमें श्रीकांत जाधव ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस करते हुए दिखे और यहाँ से मनिंदर सिंह फ्लॉप होते रहे हैं, ठीक है। इस मैच में भी मनिंदर सिंह फ्लॉप हुए थे, इस मैच में भी देखोगे वापस मनिंदर सिंह फ्लॉप हुए। चला कौन है जयपुर की तरफ से, अर्जुन देशवाल दस रेड पॉइंट्स, अंकुश पांच टैकल पॉइंट, सुनील कुमार चार टैकल पॉइंट। दोनों ही मैचेस आप बिल्कुल ही मैं बोलूँगा एकदम सिमिलर सिमिलर सा स्कोर कार्ड है कहीं ना कहीं, जिसमें अंकुश, सुनील कुमार, उसके बाद में अर्जुन देशवाल चले हैं और यहाँ से श्रीकांत जाधव अच्छा करके गए, दूसरी तरफ से मनिंदर फ्लॉप हुए। बाकी यहाँ से साहुल कुमार है दो टैकल, उसके बाद में अभिषेक के नाम भी दो टैकल थे। राहुल चौधरी एक भी रेड पॉइंट था नहीं, भवानी राजपूत ने यहाँ से पांच रेड पॉइंट्स निकाले थे। उसके बाद में अगर हम थोड़ा सा और पीछे जाते हैं अपने हेड टू हेड मैचेस में, जिसमें चौबीस जनवरी को मैच हुआ था, यहाँ पर मनिंदर सिंह अच्छा कर गए थे और देशवाल ने भी एक सुपर टेन लगाया था जिसमें कि बंगाल जीती थी। मतलब चौबीस जनवरी दो हज़ार बाईस को लास्ट टू लास्ट सीजन की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पर बंगाल जीती थी तेरह रेड पॉइंट और यहाँ से दस थे अर्जुन देशवाल के। तीन जनवरी को मैच हुआ जिसमें मनिंदर ने बारह निकाले और अर्जुन देशवाल सोलह रेड पॉइंट के साथ। मतलब एक चीज़ तो है कि यहाँ से अर्जुन तो फ्लॉप नहीं हुए, मनिंदर फिर भी अगर हम पिछले चार मैचेस में देखें दो में फ्लॉप है, दो में चले हैं। और जब जब मनिंदर फ्लॉप हुए तो परफॉर्म किसने करके दिखाया, अंकुश ने और सुनील कुमार ने, ठीक है। ये दो आज के लिए भी रहेंगे, आ, बड़ा खतरा बनने वाले हैं यहाँ से मनिंदर सिंह के अगेंस्ट में। बाकी देखो प्लेयर बैटल की बात करें, वही चीज़ जो मैं आपको बोल रहा था, मनिंदर सिंह अगेंस्ट यहाँ से अंकुश एंड सुनील कुमार, ये एक बैटल काफ़ी अच्छा रहेगा क्योंकि अगर मनिंदर को फ्लॉप कराने की जिम्मेदारी है तो फिर वो अंकुश और सुनील कुमार के कंधों पर ही रहेगी। वहीं अर्जुन देशवाल अगेंस्ट आदित्य शिंदे एंड वैभव गर्जे, क्योंकि अर्जुन देशवाल भी एक राइट रेडर है तो यहाँ से लेफ्ट कॉर्नर और राइट कवर की जिम्मेदारी रहेगी अर्जुन देशवाल को रोकने की। तो हालांकि ये भी प्लेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। आदित्य शिंदे पिछले मैच में सही करके गए थे, ठीक ठाक थे, वैभव गर्जे ने कुछ ज़्यादा खास नहीं किया था, तो अर्जुन देशवाल के है भाई पॉइंट्स लेने के यहाँ से चांसेस। आ, बाकी श्रीकांत जाधव, शाहुल कुमार और रेजा मीर बागेरी के सामने रहेंगे। श्रीकांत जाधव क्योंकि लेफ्ट रेडर, तो शाहुल कुमार की जिम्मेदारी यहाँ से बनने वाली है। और उसके बाद में V Ajit Kumar against Shivam Shinde and यहाँ से श्रेयस उम्बार्डे, तो वही चीज़ है। तो भाई वी अजीत कुमार भी एक क्योंकि लेफ्ट रेडर है तो यहाँ से शिवम शिंदे और श्रेयस का जो रोल है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसमें कि अब अगर देखो आप बोलोगे किसके जीतने के ज़्यादा चांसेस है क्योंकि भाई प्लेयर बैटल में, तो यहाँ से मनिंदर और अंकुश कहीं ना कहीं एक एक आटे की टक्कर होगी। अर्जुन देशवाल भाई ये वाला बैटल कहीं ना कहीं विन कर सकते हैं। उसके बाद में श्रीकांत जाधव, साहुल कुमार, जो मेरे को लगता है साहुल कुमार यहाँ से बाजी मार कर जाएंगे, दो तीन एंकल होल्ड जरूर कर लेंगे श्रीकांत जाधव के। बाकी भी अजीत कुमार अगेंस्ट शिवम शिंदे और यहाँ से श्रेयस, तो यहाँ से शिवम शिंदे अच्छा करके जा सकते हैं, मतलब वी अजीत कुमार शायद आपको फ्लोप होते हुए दिख जाए। बाकी उसके बाद में अगर टीम की बात करें और तो यहाँ से शिंदे को रखा है, साहुल कुमार को रखा है और यहाँ से आदित्य शिंदे है मेरे पास में। सुनील कुमार अपने ऑलराउंडर सेक्शन में हो गए। बाकी मनिंदर सिंह देशवाल और यहाँ से वी अजीत कुमार है। चाहो तो वी अजीत कुमार को हटाकर आ, किसी और के साथ में आप जा सकते हो, ठीक है। मतलब एक अगर आप डिफेंस प्लेयर लेना चाहो तो वो आपके पास में ऑप्शन है। बाकी मनिंदर और देशवाल एज अ सीवीसी, इसी में अगर आप सीवीसी उल्टे भी करना चाहो तो वो भी आपके पास में एक ऑप्शन है कि आप यहाँ से कैप्टन अर्जुन देशवाल और वाइस कैप्टन मनिंदर सिंह को आप ट्राई कर लो, ठीक है। मैं बंगाल के जीतने की ज़्यादा चांस है तो इसी वजह से मैंने अंकुश को नहीं लिया और मनिंदर सिंह को यहाँ से लिया, ठीक है, क्योंकि दोनों में कांटे की टक्कर, तो एक के साथ में आपको जाना पड़ेगा, जिसमें कि मैं गया हूँ अभी के लिए मनिंदर के साथ में। पिछले मैच में क्योंकि काफ़ी अच्छे टच में दिखे थे, अच्छी फॉर्म में दिखे थे, इस वजह से। बाकी चेंज कर सकते हो और ग्रैंड लीग में ज़रूर आप ये वाला कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो कि यहाँ से मनिंदर को ड्रॉप करके अंकुश और अर्जुन देशवाल का एक सीवीसी कॉम्बिनेशन या अर्जुन और सुनील कुमार का एक सीवीसी कॉम्बिनेशन, क्योंकि भाई अगर इन्होंने डिफेंस पॉइंट निकाल लिए तो काफ़ी अच्छा बेहतर हो जाएगा मामला, ठीक है। तो ये रहती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ तो फटाफट से वो भी कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।